हे गईस कैसे हैं आप में नेहा दमायास चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में आपको बेला बीटा और्गेनिक ब्राइन के नेल स्ट्रॉंग ओयल क्यूटिकल केर के बारी में रिव्यू दूंगी इसके बारी में बताऊंगी कि ये ओयल आपके नाखुनों को किस तरीके से फायदा देता है डिटेल में गईस आज इसका अपन रिव्यू करेंगे बैनेफिट, साइट, फैक्ट, यूज़िस, प्राइज, इन सब के बारी में तो गईस अगर आप अपने नाखुनों को मजबूद बनाना चाहते हैं, नाखुनों की कमजोरी को दूर करना चाहते हैं या फिर नाखुन के आसपास जो तचा होती है, जो फट जाती है, थोड़ी सी अपनी जो इसकिन है, वो निकल जाती है इस पर करके कोई भी समस्या हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और इंपोटेंट होने वाली है तो पूरी वीडियो को देखना ना भूले चैनल को लाइक और सस्क्राइब कर दें बेल आइकन पर प्रेस कर दें जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंसता रहे तो चलिए गई स्पिनर टाइम वेस्ट के उपन बात कर लेते हैं इस ओयल के बारे में जो कि आपके नाखुनों के लिए बहुत ही ज़्यादा बैस्ट है नाखुनों के विकास में मदद करता है नाखुनों को मजबूत बनाता है और गईस इसके अंदर जो इंग्रीडियो इसके तरगाइस इंग्रीडियों के रुमें फ्लैक सीट ओयल रेडिस ओयल संफ्लावर और कास्टर ओयल लाइम वील और लेमन ग्रास ओयल केरेटिन कोकोनट ओयल और ओट एक्सटेक्ट यह सारे इंग्रीडियों जो के आपके नाखुनों को मजबूत बनाते हैं यूज कर आप राट में लगा रहे हों तो दोने की आवश्किता नहीं है हातों को लगा आपकर सीटिकल के चारों और तिछा पर को समावत करता है और नाखुनों के मरमत करता है नाखुनों के विकास को प्रोशायथ करने में मदद करेंगा प्राइस की बात करें तो इसका 12 MN की packaging आपको मिलेगी 20 MN की packaging गैस आपको मिलेगी 299 रुपे में जिसको आप online खरी सकते हैं market से purchase कर सकते हैं जैसा आपको सही लगे आप इसको वाँ से खरी सकते हैं वो आपकी choice की उपर depend करता है मैं तो गईस आपको यही suggest करूँगी कि जहाँ आपको सस्ता affordable मिले आप इसको वहीं से purchase करें और हमने वैसे description box में इस product का link mention किया हुआ है अगर आप चाहें तो इस link पे click करके भी इस product को purchase कर सकते हैं लेकिन याद रखें गईस वैसे तो इस oil को कोई side effect नहीं है लेकिन इस इस्तमाल में लेने के बाद अगर आपको कोई भी दिक्कत या परिशानी हो रही हो तो उसी टायम इस इस इस्तमाल में लेना बंद कर दें और डॉक्टर से concern जरूर करें कोई भी product purchase करें तो सबसे पहले उसकी manufacturing और expiry date आप जरूर चेक कर लें क्योंकि कुछ लोग guys expiry date दे के बिना ही product को purchase कर लेते हैं फिर उसका इस्तिमाल करते हैं तो आपको side effect होने लगते हैं क्योंकि आपने guys एक expiry product purchase किया है जिसके बारे में आपको knowledge ही नहीं है इसलिए guys have it दाल लेके हाँ हम जो भी product purchase करेंगे उसके expiry date तो हमें check करनी ही करनी है तो guys आज की वीडियो में वस आपको इतना ही बताना चाहूंगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो please उसे like कीजिए friend और के साथ share कीजे subscribe कीजिए जिससे आपको हमारे नएने वीडियो के update मिलती रहे नएने जानकारिया मिलती रहे और guys बैल आइकन पर जरूर प्रेस कीजिए जिससे जो भी हम वीडियो दालते है time to time आपके पास पहुंचती रहे और इस project की regarding आपका confusion दूर होता रहे फिर भी guys अगर आपको इस project की regarding या किसी अधर project की regarding कोई भी जानकारी जाननी चाहिए तो आप comment box में भी जाकी comment कर सकते हैं हम आपके लिए हमेशा available रहेंगे आपकी सायता जरूर करेंगे so guys हमारी channel को like and subscribe करना ना भूले धन्यवाद